ओम शांति। आज 26 जुलाई 2024 है। बाबा ने हम सबको कई प्रकार के खजानों से संपन्न किए हैं और उन खजानों को सफल करके उसे बढ़ाना ये हमारा कर्तव्य भी है और उससे हमें बहुत सारी प्राप्ति होती है। बाबा ने आज संकल्प शक्ति की बात कही है। उन संकल्प शक्तियों को कैसे प्रयोग में लाना है और कहाँ पर सफल करना है, आइए आज के Slogan द्वारा जानते हैं। संकल्प शक्ति को जमा कर सर्व प्रति व विश्व प्रति इसका प्रयोग करो। वैसे तो जब से हमने बाबा को जाना है, पहचाना है और निश्चय पक्का हुआ है बाबा के साथ, अपने साथ, ड्रामा के साथ, परिवार के साथ, तब से हमारे अंदर कई खजाने जमा होने लगे हैं। बहुत सारे खजाने बाबा ने आत्माओं को, हम ब्राह्मण आत्माओं को दी हैं। उन खजानों में से सर्वश्रेष्ठ खजाने जो बाबा ने कही है वह है संकल्प का खजाना और दूसरा है समय का खजाना। तो संकल्प के खजाने को हमें सफल करना है, प्रयोग करना है अपने प्रति, विश्व के अनेक आत्माओं के प्रति, प्रकृति के प्रति, अर्थात विश्व कल्याण के प्रति हमें अपने संकल्पों को समय अनुसार, समय प्रमाण हमें सफल करना है। जिस तरह से किसान एक अच्छा बीज को समय प्रमाण जब बोते हैं, समय अनुसार, समय के अनुकूल जब उस बीज को बोते हैं, तो वो बीज समय अनुसार प्रस्फुटित होता है, अंकुरित होता है और उससे फल की भी बहुत सारी प्राप्तियाँ हो जाती हैं। अगर क्वालिटी वाला बीज हो परंतु समय अनुसार उसे बोया ना गया हो, समय के अनुरूप उस बीज को ना बोया गया हो, उससे फिर प्राप्ति भी बहुत कम होता है, न के बराबर प्राप्ति हो जाती है। ठीक इसी प्रकार बाबा कहते हैं समय और संकल्प ये दोनों सर्वश्रेष्ठ खजाने हैं और उनमें से बीज का जो काम करता है वो है संकल्प। संकल्प रूपी श्रेष्ठ बीज को जब हम समय अनुसार बोते हैं, यानी उसको समय अनुसार और किसी के प्रति हम प्रयोग में लाते हैं, उसे बोते हैं, तो संकल्प रूपी बीज भी प्रस्फुटित होता है और वो बहुत बड़ा फल की प्राप्ति कराने वाले होते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं कोई भी खजाने हैं वो संकल्प रूपी बीज में समाया हुआ है, उसे समय अनुसार हम प्रयोग में लाएं, अपने प्रति भी लाएं और विश्व की आत्माओं प्रति भी लाएं, तो इसको कहा जाता है अपने संकल्प रूपी खजाने को सफल करना और बढ़ाना।
अगर हमने उस संकल्प को, श्रेष्ठ संकल्प को समय प्रमाण समय अनुसार सफल नहीं किया, प्रयोग में नहीं लाया, तो एक का सौ गुना प्राप्त करने के बजाय एक का एक या दो गुना प्राप्त हो जाता है। हमारी जो कमाई है, प्राप्ति है, वो घट जाती है। इसलिए समय के ख़जाने को भी हमें ध्यान पर रखते हुए हर ख़जाने को, विशेष रूप से संकल्पों के ख़जाने को हमें सफल करना है, क्योंकि संकल्प अति सूक्ष्म खजाना है। जब संकल्प सफल होता है तो समय भी सफल होता है। गुण रूपी खजाने, शक्ति रूपी खजाने, सर्व प्रकार के खजाने सफल होते हैं। इसलिए एक एक संकल्प को अपने प्रति प्रयोग करें, विश्व के आत्माओं के प्रति प्रयोग करें और उसे सफल करें और सफलता को प्राप्त करें। ओम शांति।